साइकिल चलाओ जी भर के, जियो जी भर के। G Mart cycle paradise, Hero cycles के ऑथोराइज्ड डीलर, छाछठ फव्वारा चौक, उज्जैन।
नमस्कार, जय श्री महाकाल। न्यूज़ मालवा के बुलेटिन में आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज के कुछ खास बुलेटिन पर।
पिछले आठ दिन कोरोना संक्रमण के लिहाज से हमारे जिले उज्जैन के लिए बहुत ही अहम रहे हैं। एक मई से आठ मई के बीच उज्जैन जिले में दो हज़ार पाँच सौ उनपचास नए कोरोना मरीज सामने आए हैं। खास बात यह है कि अस्पताल या होम आइसोलेशन से डिस्चार्ज होने वाले मरीजों की संख्या भी लगभग लगभग इतनी ही है। इन आठ दिनों में दो हज़ार पाँच सौ सत्ताईस मरीज डिस्चार्ज हुए हैं। मौत का तेजी से बढ़ता आंकड़ा भी कुछ हद तक थमा है। आठ दिन में केवल चार ही कोरोना संक्रमित मरीजों की मौत की पुष्टि की गई है। मई के पहले सप्ताह में जिले में हुए टेस्ट और पॉजिटिव पाए गए मरीजों की तुलना करें तो जिले में संक्रमण की दर 16 प्रतिशत के आसपास दर्ज हुई है। उज्जैन में डॉक्टर्स और प्रशासनिक अधिकारी मानते हैं कि अगला एक सप्ताह हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा। अभी रिकवरी और नए मरीजों के मामले में हम बराबरी पर आ गए हैं। अगले एक सप्ताह में यदि रिकवरी रेट तेजी से बढ़ा और पॉजिटिविटी रेट कम होता चला गया तो समझो कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर का अंत निकट है। जिले से एक और अच्छी खबर सामने आई है। शनिवार को 30 मरीजों को अस्पतालों में बेड की जरूरत थी। एक भी मरीज ऐसा नहीं था जिसे बेड नहीं मिल सका, यानी बेड की वेटिंग भी पूरी तरह से खत्म हो गई है। अप्रैल महीने की शुरुआत में हमारे जिले के सरकारी या अनुबंधित अस्पतालों में कोरोना संक्रमित मरीजों के लिए केवल 423 बेड ही थे। मई के पहले सप्ताह के अंत तक हमारे जिले में सरकारी तंत्र के पास ही सोलह सौ इक्यावन बेड हैं। निजी और सरकारी अस्पतालों के बेड मिला लिए जाएं तो यह संख्या दो हज़ार चार सौ नब्बे है। शहर में आइसोलेशन के चार सौ इकसठ, ऑक्सीजन के साथ सात सौ तिरपन और आईसीयू के दो सौ सत्ताईस बेड उपलब्ध हैं। अप्रैल में ऑक्सीजन, बेड, वेंटिलेटर की जो मारामारी थी उससे तो कम से कम निजात मिल गई है। यह पूरी दास्तां बताने का उद्देश्य यह है कि थोड़ा सा धैर्य और रखें, हम जीत के मुहाने पर हैं। कोरोना की दूसरी लहर में लॉकडाउन के कारण शहर बंद है। पहले लॉकडाउन की तरह इस बार घोषित रूप से रेलवे को बंद नहीं किया गया था, लेकिन अब धीरे-धीरे वही नौबत लौट रही है। रेलों को यात्री ही नहीं मिल पा रहे हैं। इंदौर से होकर उज्जैन के रास्ते देश के विभिन्न हिस्सों में जाने वाली स्पेशल कैटेगरी की करीब 36 गाड़ियां शुरू की गई थी। एक के बाद एक इनमें से 21 गाड़ियां फिर से बंद हो चुकी हैं। पश्चिम रेलवे रतलाम मंडल ने अब इंदौर से जयपुर, इंदौर से दौंड और इंदौर से कोचीवली स्पेशल एक्सप्रेस को भी अगले आदेश तक रद्द कर दिया है।
इंदौर से उज्जैन होकर माता वैष्णो देवी तक जाने वाली मालवा एक्सप्रेस, इंदौर से उज्जैन रतलाम होकर मुंबई जाने वाली अवंतिका एक्सप्रेस और इंदौर उदयपुर स्पेशल एक्सप्रेस को सप्ताह में तीन दिन कर दिया गया है।
तो अभी हम लोगों ने फ़िलहाल करीब इक्कीस गाड़ियों को रद्द किया है। इक्कीस गाड़ियाँ रद्द हुई हैं। अभी जो अभी जो रद्द हुई है, सबसे लास्ट में वो है इंदौर से जयपुर वाली गाड़ी को रद्द किया है। और उससे पहले इंदौर से दौड़ को रद्द किया था और इसके अलावा इंदौर से कोची वाली को रद्द किया था। तो कुल मिला के तीन गाड़ियों को अभी तत्काल रद्द किया है। तो अभी इंदौर से करीब पंद्रह गाड़ियों का संचालन किया जा रहा है और जो तीन गाड़ियाँ हैं उनको हम लोगों ने प्रतिदिन की जगह हम सप्ताह में तीन दिन कर दिया है। जैसे कि बॉम्बे की गाड़ी है अवंतिका एक्सप्रेस, उसको भी तीन दिन किया है। मालवा एक्सप्रेस जो माँ वैष्णो देवी तक जाती है उसको भी सप्ताह में तीन दिन कर दिया है और इंदौर से उदयपुर गाड़ी को भी तीन दिन किया है।
मक्सी रोड पर गोपालपुरा के नज़दीक श्रीनगर में रहने वाले एक बदमाश ने अपनी ही पत्नी की चाकू घोंपकर हत्या कर दी है। यह बदमाश हत्या के आरोप में जेल में बंद था और पैरोल पर छूटकर कुछ दिनों के लिए बाहर आया था। शनिवार की शाम उसने पत्नी से जेब खर्च के लिए रुपए मांगे। पत्नी ने रुपए नहीं दिए तो दोनों के बीच झगड़ा हुआ और तेश में आकर इस अपराधी ने पत्नी के सीने में चाकू घोंप दिया। 40 साल उम्र की महिला ज्योति की मौके पर ही मौत हो गई। इस वारदात के बाद से ही उसका पति राम भरोसे कुशवाहा फरार हो गया था। राम भरोसे ने 2014 में विक्की नामक युवक की हत्या कर दी थी। इस अपराध में वह जेल में आजीवन कारावास की सजा काट रहा था। पाँच मई को उसकी पैरोल की अवधि दो महीने के लिए बढ़ा दी गई थी। माधवनगर पुलिस की टीम इस अपराधी राम भरोसे कुशवाहा की सरगर्मी से तलाश करती रही और उसे महज 16 घंटे के भीतर ही गिरफ्तार कर लिया गया। रविवार को महाराणा प्रताप की जयंती थी। हर साल राजपूत सरदारों के साथ ही पूरा हिंदू समाज राष्ट्र गौरव महाराणा प्रताप की जयंती को उत्साह के साथ मनाता है। इस बार कोरोना संक्रमण का साया है, लिहाजा ज़्यादातर परिवारों ने घरों में रहकर ही महाराणा प्रताप की जयंती मनाई। चामुंडा माता चौराहे के नज़दीक बागीचे में प्रतिष्ठित महाराणा प्रताप की प्रतिमा पर अखिल भारतीय क्षत्रिय महासभा के संभागीय अध्यक्ष महेंद्र सिंह बेस, जिलाध्यक्ष बलवीर सिंह पंवार की मौजूदगी में माल्यार्पण किया गया। इस अवसर पर जरूरतमंद परिवारों को कच्ची राशन सामग्री भी उपलब्ध कराई गई।
मालवा न्यूज़ के बुलेटिन में आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। अगले अंक में फिर होगी मुलाकात नए बुलेटिन के साथ। आपके सुझाव का हमें इंतज़ार रहेगा। तब तक के लिए जय श्री महाकाल।
वाह ताजगी का दूसरा नाम फेमस फेमस गोल्ड टी।